एक रियल लाइफ हांटेड स्टोरी में कितनी सच्चाई होती है वेल इसका अनुमान लगाना काफी मुश्किल है क्योंकि हम एसेंचिली किसी के द्वारा कही कही बातों को सुनकर चीजें अनलाईज करते हैं अब चाहे स्टोरी कॉंजूरिंग 3 की हो या फिर दो हॉंटिंग इन कनेक्टिकट की कुछ लोग इसे सच मानते हैं वही कुछ लोग इसे बस एक पॉब्लिसिटी स्टंट मानते हैं ऐसी ही एक खास स्टोरी स्टीव लचांस की है जो की मई के 2001 में यूनियन मसूरी में एक नए रिंटेट घर में शिफ्ट होते हैं पेशे से स्टीव एक कॉर्परेट ट्रेनर था जिनका रिसिंटली डिवोस हुआ था एंड स्टीव के बच्चों का नाम था अलाइजा, एलियट और इलाइजा अपने दोनों भाईयों से बड़ी थी एंड एलियट और एलाइज 11 और 12 साल के थे नए घर को सेट करते वक्त एलियट को बेस्मेंट में अजीब आवाजे सुनाई देती हैं और उसे थोड़ा वाइबुरेशन वगेरा भी फील होता है इससे एलियट काफी डर जाता है लेकिन एज यूजियल एलियट की बातों का कोई भरोसा नहीं करता उसी रात एलियट को कॉलिडोर्स में फिर से कुछ आवाजे सुनाई देती हैं और इस बार वो एक भूतिया आकरिती भी देख पाता है इस घटना के बाद भी ये फैमिली एलियट का मजाग बनाती है और इसके कुछ दिन बाद ये सभी अपने ग्रैंट पिरेंट्स के घर गोमने जाते हैं वहाँ से वापस आने के बाद ये फैमिली नोटिस करती है कि उनके घर की सभी लाइट्स ओन थी स्टीव को लगता है कि शायद उनके घर में कोई ब्रेक इन किया है लेकिन घर के सभी डोट्स और विंडोस सही वे में लॉग्ड थे ऐसे में स्टीव सूचता है कि मेभी वही यहां से जाते वक्त लाइट्स ओफ करना भूल गया होगा इसके ठीक बात स्टीव घर को चेक वगेड़ा कर रहा था जब अच्छानक उसे ऐसा महसूस होता है मानो कोई electrical charge उसके शरीर से पास करी हो स्टीव खुद को मनाता है कि मेभी यह एक writing issue होगी लेकिन तभी स्टीव को अपने बच्चों के कमरे से चिलाने की आवाज आती है और वो वहाँ जाता है दरसल एलाइजा ने कमरे के दरवाजे पे किसी शक्स को देखा था एंड सम्हाओ उनका रूम अपने आप लॉक भी हो गया था इतना ही नहीं इनके रूम के डोर्स पे नौक हो रहा था लेकिन स्टीव के आते सब कुछ kind of control में आ जाता है इस पॉइंट पे स्टीव को भी paranormal चीजे महसूस होने लग गई थी लेकिन फिर भी next day वो अपने डाड को wiring वगेरा चेक करने बुलाता है अब स्टीव के डाड जब wiring को चेक कर रहे थे तो उन्हें basement में butcher shower दिखता है अब जिन्हें यहां butcher shower के बाड़े में नहीं पता उन्हें में बता दू कि तकरीवन 100 साल पहले कुछ farmers के घर में ऐसे shower हुआ करते थे जिनका इस्तमाल farmers किसी animals को butcher करने के बाद blood stains को हटाने के लिए करते थे उस जमाने में usually ऐसा shower खून से लथपत होता था और ये इस घर में हुए violence का early indication था तो butcher shower के पाई जाने के बाद घर में paranormal activities और भी ज़्यादा बढ़ गई like किसी के शिलाने के आवाज आना, डोड पे नौक होना या फिर even पूरे घर का vibrate होना ऐसे में स्टीव और उसकी family ने कुछ ऐसा किया जो usually horror movies में लोग नहीं करते हैं yes, वो लोग घर छोड़ कर रात और रात भाग गए इसके बाद ये property फिर से sale पे गई और ऐसे में Linda March की family ने इस property को rent किया Linda की family में उनके husband एनित और उनकी 13 साल की बेटी Ashley भी थी और ये तीनों इस घर में रहने लगे profession wise एनित एक nursing home के maintenance worker थे और Linda किसी department store की sales associative थी घर को decorate करते वक्त Linda को उपर के floor से कुछ आवाजे सुनाई देती हैं जबकि घर में उस वक्त Linda के अलावा और कोई नहीं था उसी रात Ashley भी अपने कमरे के दरवाजे को खुद बखुद खुद खुलते और बंध होते देखती है जबकि कमरे के आसपास कोई भी नहीं था ये family इन strange happening से बारे में बाते करती है लेकिन एनित को इन बातों पे बिल्कुल भरोसा नहीं था और वो सब को इन चीजों पर ध्यान ना देने के लिए कहते है दूसरी तरफ स्टीव को अब भी उस घर से जुरी night में ऐसा रही थी इसलिए वो इस घर को विजिट करके लिंडा और उनके husband से मिलता है स्टीव कहता है कि ये घर haunted है और ऐसे में लिंडा स्टीव का यकीन करती है लेकिन एनित को स्टीव की बातों पर भरोसा नहीं था उस रात आशली घर के बाहर एक पेर के उपर किसी बेबी को टंगा होगा देखती है लेकिन जैसे ही वो अपने मॉम को बुलाती है वो बेबी अपने आप ही गायब हो चुका था यहां लिंडा खुद को कन्विंस करने की कुछिस करती है कि शायद इस घर में कुछ भी नहीं है लेकिन अंदर ही अंदर वो खुद बहुत जादा डरी गई थी तो इसके कुछ दिन बाद लिंडा को आशली के स्कूल से एक लिटा आता है जिससे लिंडा को पता चलता है कि आशली अपने स्कूल की क्लासेज बंग करने लग गई थी जब लिंडा आशली को इस बात के लिए कन्फरंट करती है तो Ashley के हाथ पे उसे multiple cuts दिखते हैं इस point पे Ashley अपनी mom Linda पे ही चिला देती है और वो कहती है कि उसे अपने आप को cut करने में अच्छा लगता है और वो ऐसा बार बार करती रहेगी Linda फॉरन Ashley को अस्पताल ले जाती है जहां डॉक्टर का कहना था कि teenagers के बीच ऐसी हरकते काफी common है और usually वो अपने stress को दूर भगाने के लिए ऐसा करते हैं या फिर वो किसी और को देखकर cool बनने के चक्कर में भी ऐसा कर सकते हैं ये बात सुनने में तो ठीक लगता है लेकिन लिंडा इस point तक मानने लग गई थी कि उसकी बेटी किसी evil entity के कबजे में है या फिर वो simply possessed है लिंडा फॉरन दे सेंट लुई स्पिरिट शर्च से कुछ paranormal investigators को अपने घर बुलाती है और उनके साथ Steve भी आता है इन paranormal investigators की lead Betsy को तुरंती घर से कुछ negative energy का आभास होता है और उनका मानना था कि इस घर में कुछ other worldly entity है ये investigators घर की thorough investigation करने लग जाते हैं और ये सब एनित को बिलकुल पसंद नहीं आ रहा था investigators को अपनी equipments की मदद से एक faint आवाज सुनाई देती है और इस आवाज को trace करते हुए वो उपर के कमरे में पहुंसते हैं कमरे में EMF meter कुछ electromagnetic fluctuations पकरती है और यहां Betsy एक old man की presence को महसूस करती है जो की कमरे के एक कुने में ख़़ा था ये old man बार बार कह रहा था कि this is my house इन बातों से Betsy ये अनुमाल लगाती है कि जरूर ये बूढ़ा आदमी पहले इसी घर में रहा करता होगा और उसकी आत्मा आज तक इसे अपना घर मानती है और दूसरों को यहां नहीं आने देती है खेर Betsy Ashley के कमरे को भी चेक करती है जहां उसे powerful negative energy feel होती है Betsy का मानना था कि Ashley के पास कुछ psychokinetic abilities है जिसकी मदद से उसने खुद की एक negative energy create करी है और वो इसी room में है Finally, ये investigators घर के basement में जाते हैं जहां एक दूसरी entity मौजूद थी और ये entity काफी excited और गुसे में थी इस entity को लोगों का presence पसंद नहीं आ रहा था और Betsy को यहां एक psychic force field महसूस होता है इन सभी चीजों को investigate करने के बाद Betsy clearly says कि ये घर haunted है इस बात को जानकर Linda काफी घवरा जाती है और वहीं Steve इस property की history को लेकर research करने लग जाता है Steve local libraries में property के बारे में पढ़ता है जहां वो जान बाता है कि कई साल पहले वो घर किसी confederate officer का था another confederate officer जिसका नाम Captain Wilson था उसे firing squad ने इसी property पे shoot करके मार डाला था इस घटना के अलावा इस property पे कई shootings और murders हुई थी which proved कि ये घर ने काफी violence देखा है जो कि modern times तक चला आ रहा था moreover हम जानते हैं कि इस घर में butcher shower भी था तो ये सब होने के बाद एनित को भी उस घर में supernatural चीज़े feel होने लगती हैं और लिंडा की हालत तो बद से बत्तर हो गई थी इसलिए ये लोग घर को एक Roman Catholic priest से bless करवाते हैं लेकिन ये priest घर में आने के बाद अजीब behave करते हैं और वो यहां से जल्दी भागने के फिरात में थे इस अगें प्रूव्ट कि इस घर में कुछ नकुछ तो जरूर था इन फैक्ट घर में supernatural happenings और बढ़ जाती है मानो घर के घोस्ट अब गुसा हो चुके हैं लिंडा खुद को mentally healthy रखने के लिए एक psychiatric help लेती है और लिंडा के psychiatrist का नाम इमरान था इमरान लिंडा की जाच के बाद उसे depressed बताते हैं लेकिन कहीं न कहीं इमरान को भी spirit वाली बातों में यकीन था इमरान लिंडा को medicine तो देते ही हैं साथ ही वो इसे इस घर को छोड़ देनी के लिए भी कहते हैं फाइनली लिंडा और उसकी फैमिली इस घर को छोड़ने का decide करते हैं और उनके ऐसा करते ही उनकी life में सब कुछ फिर से ठीक होने लग जाता है अब उस घर में किस की spirit थी? वहाँ spirit थी भी कि रही? इन सब सवालों का जवाब तो मेरे पास नहीं है लेकिन मैं इतना ज़रूर बता सकता हूँ कि इस घर में जो दुबारा यानि कि इस इवेंट के बाद जो फैमिली रहने आई वो भी छे महीने में घर को छोड़ कर चली गई अब क्या स्टीव ये सब सट अब कर रहा था? क्या सभी लोग जूट बोल रहे थे? या फिर ये घर सच में हॉंटेड है? इसका जवाब मेरे पास नहीं है लेकिन मैं आप से पूछना चाहता हूँ कि आप क्या मानते हैं और आप अपनी ओपीनियन मुझे कॉमेंट में जरूर बताइए मैं यहाँ स्टीव पे हिशा किसलिए कर रहा हूँ क्योंकि स्टीव इस केस से काफी closely associated था इन फाक्ट वो इस पूरे केस पे further research करते हुए खुद का मसूरी paranormal research society बनाया स्टीव देश भर के कई paranormal conferences में भाशन दिया और उसने इस incident पे एक book भी लिख डाली जिसका नाम है The Uninvited, The True Story of the Union Screaming House स्टीव यहां recently रह रही Helen के भी काफी मदद करता रहा क्योंकि वो भी इन paranormal चीजों को experience करने लग गई थी So if you see, स्टीव ने इस incident को हर तरह से famous करने की कोशिस करी इसे लिए मेरा शक उस पे जाता है But you never know, there can be actual hauntings in that house It's quite possible के स्टीव एक बहुत ही selfless इंसान था और वो सच में लोगों की मदद करना चाता था तो यहां आप भी दोनों में से कुछ भी सोच सकते हैं और यह आपकी अपनी मरजी होगी अब इस point पे I know आप में से कई viewers कहेंगे कि Well, हमें तो पता ही नी चला घर के अंदर कौन सा भूत था या फिर किस तरह का horror था तो यह कैसी story हुई तो मैं आपको बता दू कि कोई भी real horror story ऐसी ही होती है वो बिल्कुल scripted नहीं होती और उसका कोई definite end नहीं होता है आप जो filmों में real horror story देखते हैं वो काफी बढ़ा चढ़ा कर दिखाया जाता है और उनकी stories को भी edit किया जाता है ताकि वो बहुत ही दिल्चस्प बन सके और लोगों को एक ending मिल सके यहां story काफी simple सी थी और हमें तो पता भी नहीं कि स्टीवन सच बोल भी रहा था या नहीं अब चाहे सचाई जो भी हो मुझे पूरी उमीद है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर जरूर करे और हां जाने से पहले हमारे चैनल haunting ट्यूब को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजेगा क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसे वीडियो लाते रहते हैं पीस